हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम 42 inch katori blouse की कटिंग करेंगे। तो आप मेजरमेंट स्क्रीन पे देख सकती हैं। तो यहाँ से हम एक सीधा निशान लेंगे और अपनी लंबाई देखेंगे। तो लंबाई हमें साढ़े चौदह इंच तैयार करना है, तो हम साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच हम प्लस करेंगे, यानी बढ़ा के लेंगे। अब यहाँ से भी हम एक निशान लगा लेंगे। इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे। अब हम अपना शोल्डर देखेंगे तो शोल्डर हम यहाँ से साढ़े पाँच इंच का रखेंगे। पीछे का गला हमारा नौ इंच ओपन होगा, तो हम शोल्डर साढ़े पाँच इंच पे रखेंगे। सेम निशान यहाँ से भी एक साढ़े पाँच इंच पे लगाएंगे। अपना आर्म होल देखेंगे तो आर्म होल हम पाँच इंच पे लेंगे और इन निशानों को भी सीधा कर लेंगे और इस निशान को आगे की साइड बढ़ा लेंगे। अब यहाँ से हम पौना इंच यानी दो से तीन पॉइंट ही हम यहाँ पे डाउन करेंगे और यहाँ से इसको तिरछा मिला लेंगे। तो यहाँ तक हमें ऐसे तिरछा मिला लेना है। अब हम अपने आर्म होल की गोलाई देखेंगे तो यहाँ से हम पौने एक इंच की दूरी पर अपनी गोलाई लेंगे। तो ऐसे हमें अपनी गोलाई कंप्लीट करनी है और नीचे वाली लाइन पे लेके आना है। अब हम अपना चेस्ट का लगाएंगे तो चेस्ट हमारा बयालीस इंच है, तो बयालीस का हम चौथा भाग निकालेंगे तो वो होगा साढ़े दस इंच। तो साढ़े दस इंच पे निशान लगाएंगे। सेम निशान नीचे की साइड भी साढ़े दस इंच पे लगाएंगे और इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे। अपनी सिलाई मार्जिन रख लेंगे। तो जैसे आप सिलाई मार्जिन रखना चाहती हैं, डेढ़ इंच दो इंच आप सिलाई मार्जिन रख सकती हैं। दो इंच से ज़्यादा सिलाई मार्जिन ना रखें। अब यहाँ से अपना आर्म होल देख लेते हैं। तो आर्म होल हमें साढ़े आठ इंच चाहिए, तो ये हमारा साढ़े आठ इंच पे तैयार आ रहा है। अब यहाँ से हम अपना शोल्डर रखेंगे तीन इंच का। पीछे का गला हमारा नौ इंच ओपन होगा, तो साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से हम तीन इंच का फैलाव देंगे। इन सभी निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे अपने गले का शेप लेंगे तो यहाँ पे गोल शेप दे देते हैं। अगर आप कोई डिज़ाइन करना चाहती हैं तो आप इसमें डिज़ाइन भी कर सकती हैं। अब यहाँ से अपना डॉट पॉइंट देखेंगे तो डॉट पॉइंट हमारा साढ़े दस इंच है, तो हम ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ से हम चार इंच की दूरी लेंगे यहाँ से हमने चार इंच की दूरी ली है और इस निशान को भी यहाँ से सीधा कर लेंगे। आप अपनी सिलाई मार्जिन रखेंगे तो यहाँ पे हम आधा आधा इंच का डॉट पॉइंट लेंगे। तो यहाँ से हम आधा आधा इंच सिलाई में मैनेज करेंगे। तो ये हमारा एक इंच दोनों डॉट पे दो इंच मैनेज होगा तो ये हमारा कमर का फिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे ये हमारे इसकी कटिंग हम नहीं दिखाएंगे। आप अगर इसकी कटिंग करके फर्मा बनाना चाहती हैं तो आप इसकी कटिंग करके रख सकती हैं। चलिए हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करते हैं। तो यहाँ से एक सीधा निशान ले लेंगे और अपना लोअर ब्रेस्ट निकालेंगे। तो लोअर ब्रेस्ट हमें साढ़े बारह इंच तैयार करना है तो साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाएंगे। एक निशान यहाँ से भी लगाएंगे साढ़े तेरह इंच पे और इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से हम अपना शोल्डर रखेंगे तो जितना हमने बैक पार्ट में लिया है सेम उतना ही हमें यहाँ पे भी लेना है। साढ़े पाँच इंच पे शोल्डर रखेंगे, पाँच इंच आर्म होल का रखेंगे और इन सभी निशानों को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से हम पौना इंच इसमें भी हम डाउन करेंगे और यहाँ पे हम अंदर की साइड आधा इंच डाउन करेंगे। अब यहाँ से भी हम पौने एक इंच की दूरी पे अपनी गोलाई ले लेंगे। अब हम अपना चेस्ट का लिखेंगे तो हम यहाँ से पहले अपनी हुकाई के लिए सिलाई मार्जिन छोड़ना होगा। तो यहाँ से हमें जितना आप सिलाई मार्जिन में दबाती हैं हुकाई पे उतना आप सिलाई मार्जिन रख सकती हैं। अब सेम निशान तीन इंच पे अपना शोल्डर रखेंगे। आगे का गला छः इंच है तो साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे और इस वाले निशान से हम अढ़ाई इंच का फैलाव देंगे। जो हमने हुकाई के लिए छोड़ा है वहाँ से हम अढ़ाई इंच लेंगे और इसमें भी अपने गले का शेप ले लेंगे। अब यहाँ से हम अपना चेस्ट का लगाएंगे साढ़े दस इंच। तो हमें इस वाली लाइन से ही साढ़े दस इंच लेना है, आगे की साइड से नहीं लेना है। अब यहाँ से हम अपनी सिलाई मार्जिन रख लेंगे। अब हम अपना डॉट पॉइंट देखेंगे तो डॉट पॉइंट हमने पीछे वाले पार्ट में साढ़े दस इंच लगाया है तो आगे फ्रंट पार्ट में हम आधा इंच डाउन करके ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ से हम इस आगे वाली लाइन से हम यहाँ पे देखिए सवा सवा तीन इंच का दूरी लेंगे। जो हमने हुकाई के लिए छोड़ा है वहाँ से हमने सवा तीन इंच का इसमें गैप दिया है। अब हमें अपनी कटोरी निकालनी है तो बयालीस इंच में हम सात इंच पे अपनी कटोरी रखेंगे। अब यहाँ से अढ़ाई इंच का आर्म होल की तरफ से हम अढ़ाई इंच पे लेंगे और गले की साइड से हम साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाएंगे।
अब इन सभी पॉइंटों को आपस में मिलाते हुए डॉट डॉट कर लेंगे और अपनी कटोरी का शेप ले लेंगे।
तो ये हमारे निशान कंप्लीट होते हैं। चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे और भी सभी साइज़ों की katori blouse, belt blouse, size simple blouse की वीडियो पहले से भी अपलोड है। अगर आप और भी साइज़ों की कटिंग देखना चाहती हैं तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकती हैं। अब यहाँ से हम अपनी कटोरी को भी कट करके निकाल लेते हैं। तो ये हमारी कटिंग हो चुकी है। चलिए अब हम दूसरी कटोरी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप कपड़े पे कटिंग कर रही हैं तो यहाँ पे ये आप पूरे भी साइड से ही कटोरी को निकालें। तो ऐसे आप यहाँ से कपड़े पे ऐसे तिरछा रखते हुए अपनी सिलाई मार्जिन रख के इसकी कटिंग कर लें। अगर आप फर्मा बना रही हैं तो आप सीधी साइड से भी बना सकती हैं। तो यहाँ से हम आपको फर्मा बनाने, बना रहे हैं तो हम यहाँ से सीधी साइड से ही ले लेते हैं। अब सेम निशान हमें इस कटोरी का पहले लगा लेना है। अब यहाँ से अपने डॉट पॉइंट भी उठा लेंगे और इस निशान को नीचे तक लेके आएंगे। अब हमें इस साइड से ही सिर्फ सिलाई मार्जिन लेनी है। तो यहाँ से हम आधा इंच के करीब अपनी सिलाई मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ से देखिए अपने डॉट के लिए भी लेंगे तो पौने एक इंच हम यहाँ से नीचे से डॉट के लिए लेंगे और इस साइड से भी हम पौने एक इंच लेंगे। तो यहाँ से हम पौने एक एक इंच का डॉट लेंगे और इस साइड से यहाँ से ऐसे सिलाई मार्जिन लेते हुए इस डॉट तक मिलाएंगे। यहाँ तक हम इसको मिला लेंगे। और यहाँ से भी इस निशान को सीधा कर लेते हैं। अब हम नीचे से अपनी सिलाई मार्जिन देखेंगे तो यहाँ से हम डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे। तो एक इंच हमारा डॉट में जाएगा और आधा इंच हमारी नीचे से सिलाई मार्जिन में दब जाएगा। तो यहाँ से हम डेढ़ इंच का गैप लेंगे। तो यहाँ पे जब हम अपना स्टिच करेंगे नीचे की साइड से तो यहाँ पे हमारा पौने एक इंच ही लूजिंग आएगा। तो ये हमारी कटोरी कंप्लीट होती है। चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। फ्रंट हम ये सब फर्मा बना के रख रहे हैं। आपको जल्दी हम सभी साइज़ों की स्टिचिंग भी बताएंगे कि हम इसकी स्टिचिंग कैसे करते हैं।
अब यहाँ से ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे अपने डॉट पॉइंट पे और यहाँ से निशान लगा लेंगे। अब अपनी सिलाई मार्जिन डॉट के लिए रखेंगे तो यहाँ से हमने पौने एक इंच दिया है डॉट के लिए और आधा इंच अपने कमर का जो है वो वाला मैनेज होगा। हमने यहाँ पे तिरछी कटिंग नहीं किया है। अब यहाँ पे देखिए, ये हमारा टोटल सवा एक इंच का डॉट आएगा। एक साइड से सवा एक इंच और इस साइड से भी हम सवा एक इंच का डॉट लगाएंगे। तो टोटल यहाँ पे हमारा अढ़ाई इंच मैनेज होगा। अब यहाँ पे हल्का सा हम ऊपर की साइड से इसको कट कर लेंगे ताकि जब हम अपना बेल्ट अटैच करें तो ये हमारे बेल्ट में इसको अटैच नहीं करना है। तो यहाँ से इसको अलग करते हुए हमें यहाँ पे अपना बेल्ट लगाना है। तो आप ये कटोरी का शेप देख सकती हैं फ्रेंड, ये अभी पेपर पे है तो कितना प्यारा इसका लुक आया है। अब इसको जब भी आप स्टिच करें इस डॉट को कपड़े में बेल्ट में अटैच ना करें, इसको अलग करते हुए अपनी सिलाई लगाएं। अब यहाँ पे देखिए आधा इंच हम ऊपर की साइड लेंगे, इस साइड में हमारा बेल्ट अटैच होगा तो यहाँ पे हम आधा इंच ऊपर की साइड लेते हुए इस डॉट तक तिरछा मिला लेंगे। इसकी भी कटिंग कर देते हैं। तो ये हमारी कटोरी कंप्लीट हो गई। फ्रेंड, हम इसका आपको फाइनल लुक भी तैयार करके दिखाएंगे, एक एक पॉइंट दिखाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अपना बेल्ट कट कर लेते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड पहले ये देख लीजिए, इसका जो हम इसकी कटिंग आपको नहीं दिखाएंगे क्योंकि हमें इसमें सिर्फ एक साइड से ही अब हमें सिलाई मार्जिन लेनी है। तो यहाँ से हम डायरेक्ट कपड़े पे रख के सेम कटिंग कर लेंगे और बस इस साइड से जितना हमने यहाँ से देखिए, यहाँ से हम जितना अपने कटोरी में सिलाई मार्जिन लिया है सेम उतना ही यहाँ पे निशान लगा के डायरेक्ट कपड़े पे ही इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इसकी कटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर फर्मा भी बना रही हैं तब भी आप इसको ऐसे ही रख सकती हैं। अब यहाँ से अपना बेल्ट देख लेते हैं। तो यहाँ से एक सीधा निशान ले लेते हैं और इस साइड में देखिए जितना हमने अपनी हुकाई के लिए मार्जिन लिया है इस कटोरी में उतना ही हम अपने बेल्ट में भी लेंगे। यहाँ से निशान लगा देंगे और सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से हम अपने बेल्ट का नाप लेंगे। तो ये इस साइड से हम साढ़े तीन इंच लेंगे और इस वाली साइड से हम तीन इंच लेंगे। इन दोनों निशानों को तिरछा मिला लेंगे।
अब यहाँ से अपने कमर का देखेंगे तो कमर हमारा तैयार होगा साढ़े नौ इंच। अड़तीस इंच का कमर है तो चौथा भाग साढ़े नौ इंच हुआ और डेढ़ इंच अपना सिलाई मार्जिन रख लेंगे। अब इस निशान को, ये हमारा निशान रॉन्ग है, ये वाला निशान नहीं है। अब यहाँ से देखिए ये सिलाई मार्जिन का हो गया और ये हमारा कमर का निशान हो गया। ऐसे करते हुए हम अपनी बेल्ट की भी कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड, बनने के बाद बहुत ही परफेक्ट फिटिंग आने वाला है, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब चलिए हम आस्तीन की कटिंग कर लेते हैं। तो आस्तीन की कटिंग करने के लिए हम यहाँ से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है हम पहले इसको कट करके निकाल लेते हैं। तो यहाँ से एक सीधा निशान ले लेंगे और इसको कट कर लेंगे। इसको यहाँ पे फोल्ड कर देते हैं। अब हम यहाँ से देखिए अपनी लंबाई लेंगे। पहले पहले हमें बाजू की लंबाई लेनी है, तो तैयार हम बाजू की लंबाई पाँच इंच करेंगे, तो इसमें हम एक इंच प्लस करेंगे, यानी छः इंच पे निशान लगाएंगे। सेम निशान यहाँ से भी छः इंच पे लगाएंगे और इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे। अब हमें नीचे की साइड डाउन करना है, तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच नीचे की साइड डाउन करेंगे। यहाँ से हम अपना आर्म होल देखेंगे तो आर्म होल हमारा साढ़े आठ इंच है, तो साढ़े आठ इंच पे निशान लगा लेंगे और इस निशान से इस निशान तक तिरछा मिला लेंगे। बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड बाजू की कटिंग करने का। अब यहाँ से देखिए हम अपनी गोलाई लेंगे, तो गोलाई हम सात इंच का रखेंगे और इस निशान से इस निशान को तिरछा मिला लेंगे। अब अपनी सिलाई मार्जिन रख लेंगे। अब यहाँ पे हम अंदर की साइड आधा इंच और बाहर की साइड आधा इंच ऐसे लेते हुए निशान लगा लेंगे और अपनी गोलाई ले लेंगे। तो यहाँ से अच्छी तरह से गोल शेप देते हुए हमें हल्का सा यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे अपनी गोलाई। फ्रेंड, जब भी आप इस ट्रिक के साथ बाजू की कटिंग करेंगी और आर्म होल का, तो ये एकदम फिक्स आएगा, ना थोड़ा कम ना थोड़ा भी ज़्यादा। आप इसे एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो ये हमारे निशान कंप्लीट होते हैं। चलिए हम इसकी भी कटिंग कर लेते हैं।
अब हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ से एक पार्ट में अपनी गहराई ले लेंगे। तो जब भी आप बाजू की कटिंग करें, डबल फोल्ड कपड़े पे ही करें और दो पार्ट में अपनी गहराई ले लें। तो ये हमारी बाजू की कटिंग कंप्लीट होती है। तो चलिए हम इसको आपको तैयार करके भी दिखाते हैं कि हमारा ब्लाउज़ ये कटोरी कैसे तैयार हुआ है और एक बराबर से अभी हमारी ये कटिंग आई है। तो यहाँ से देखिए, इस साइड से हम जब सिलाई मार्जिन लेंगे तो यहाँ पे ये अटैच हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा एक बराबर से यहाँ पे यहाँ पे आपको एक बराबर देख लीजिए, थोड़ा भी ना कम हुआ है ना कहीं से ज़्यादा हुआ है, एक बराबर हमारी कटिंग हुई है कटोरी की। अब यहाँ से हम आपको बेल्ट भी नाप के दिखा देते हैं। तो ये देखिए हमारा बेल्ट भी बराबर आ गया है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे आपको ऐसे ही इजी स्टेप के साथ कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए कटिंग और स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।